देखिए सागापा तो यह गाने का जो म्यूजिक निकला है यहां से यह हमारा होता है सूद्धगा ठीक है दोस्तों सारे गामा पाधनी साम ठीक है दोस्तों अब लोग कैसे हो आई होप आप लोग सब बढ़े हाऊंगे स्वागत है हमारे यूटूब चैनल एसेंपी प्यानो लवर में सो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक टॉपिक पे ठीक है वो आपको यहां पे इस परस्ट हम पहले दिखा देते हैं यह टॉपिक हमारा आज कमेन होगा तुने प्यार की बीन बजाई मैं दोड़ी चली आई नागिन फिल्म की सौंग है यह बहुत ही पापुलर है और हमने पहले से ही इनका सारा एक एक चीज निकाल के रखा हुआ है तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको यह सुनने को मिलेगा देखने को मिलेग तो आप अंतक जरूर देखें और इस 15 मिनट की वीडियो अगर आप वाज कर लेते हो फुल वाज तो आप कोई भी गाना असानी से आप अपने प्यानों पे बजा सकते हो हर्मोनियम हो या बेंजो या आरगन हो ठीक है मित्रो तो आज मैं इस गाने का इतना सारा निकाल तो दोस्तो आप लोगों की डिमांट रहती है कि भाई आप कई जहने मुझे कोमेंट के है कि वाइट वाला जो है उसको याद करना है कि इसको भी गुनगुना नह करके तो भाई आपको सुद्ध स्वार जादा तर बलेक होता है और कोमल स्वार जादा तर वाइट होता है मैं यहां से आईए पहले आपको शर्गम बजा के दिखा को प्यालि के दिखा देता हुं फिर वीडियो स्टार्ट करेंगे ठीक है दोस्तों ये है नेरी पसंदीदा बटन काले तीन जिससे मेरा आवाज मैच करता है मैच कैसे करता है ये देखिए इस प्रकार मेच करता है और मेरा जो गला है काली तीन के उपर डिपेंड रहता है काली तीन इसकेल मेजर माइनर ठीक है दोस्तों तो ये जो गाना है बॉलीबूट की फिल्म की सौंग है तो ये अपनी पाँछवी काली एस आर्प में गाई हुई है ये वाला गाना तुने प्यार की बीन ये बजाई में दोड़ी चली आई ठीक है दोस्तों तो मैं काली 5 में जो में इसका स्केल है ओरिजिनल स्केल उसी में आपको बताने वाला हूँ ठीक है दोस्तों मैंने आप आप लोग मेरे वीडियो काफी सारे देखे होंगे मैं जादा तर काली 3 से ही बताता हूँ आप लोगों को क्योंकि काली 3 मेरा पसंदिदा है और मेरा जो स्वर है मेरा गले का मेरा वाज है वो काली 3 पे मेच करता है तो आज थोड़ा सा उल्टा होगा जो गाना है वो काली 5 में गाई हुई है और इसे बोलते हैं A-Sarp तो इसी scale में ही बताने वाले हुआ आप लोगों को original scale में ठीके दोस्तो आप वीडियो बारिकी से समझे बारिकी से देखे तभी आपको समझ आएगा आईए वीडियो इस्टाक करते हैं तो दोस्तो पहले इसका music part आता है तो music part हर लोगों को पता होता है जीन लोग अगर गाने को 2-4 बार सुने रहे होते हैं तो उनको music part असानी से उनको याद रहता है ठीक दोस्तो तो आए music part से start करते हैं तो इसमें हमने लिग दिया है देखिए सागापा एक card के हिसाब से है न तो ये भी इसका मेजर होगा एक पांच आठ ठीक है दोस्तो ये हमारे पांच भी काली है यानि कि एस आर पर और ये हो गया ये card कभी खेल देखिए card के हिसाब से ही गाना निकलता है ठीक है दोस्तो तो ये हमारे एक card कभी हमने चुनाव कर लिया ये हमारा गाने का पहला music पार्ट है ठीक है दोस्तो ये हमने पता कैसे किया वो भी हम आपको बताते हैं ये हमने card का चुनाव किया ठीक है और हर कोई गाना ठीक है दोस्तो हर कोई भी गाना या गाने का music पार्ट हो ठीक है दोस्तो तो वो निकलेगा या तो सासे सुद्ध सा हो गया या तो सुद्धगा हो गया या तो कोमलगा हो गया या तो हमारा पा हो गया इन तीन चीज से ही ठीक है हमने यहां पर लीख रखा है देखिए सागापा तो यह गाने का जो म्यूजिक निकला है यहां से यह हमारा होता है सूद्धगा ठीक है दोस्तों सारे गामा पाधनी साग ठीक है दोस्तों ध्यार रखिए मैं काली पांच पर बता रहा हूं आप लोगों को ठीक है दोस्तों जो ओरिजिनल स्केल है जिसमें यह फिल्म की सौंग है यह गाई हुई है तो यह पांचवी काली में गाई हुई है तो हमने म्यूजिक पार्ट इस तरह से याद किये देखिए तो इसमें देखिए कौन-कौन से यूज हुए है वो भी हम पहले से ही लिख चुके है ठीक है दोस्तों तो इसमें लगने वाले सूर्थे पहले घारेजा ठीक है तो हमने यहाँ पर लहर के लिए जो बीन बसता है तो बीन में लहर कहाँ से आता है कोई ऐसा बटन जहांसे थोड़ा सा टच होना चीए मतलब उसका साउंड आना चीए इफेक्ट टाइप जैसे एफेक्ट बोलते हैं किसे वीडियो में एफेक्ट रहता है उसी प्रकार आप इसको भी समझ सकते हो जैसे थोड़ा सा एक बटन प्रेस कीजिए दे इस प्रकार इसमें भी इफेक्ट देना है ताकि बीन के जैसा ये भी लगे ठीक है दोस्तो काली पांस से बता रहो है ठीक है देखे इसमें यूज होने वाले बटन कुन-कुन से थे एक ठीक है दो ठीक है तिन ठीक है चार चार बटन यूज होए हैं लेकिन धुन कैसा बज रहे बेखी इन चार बटन से धुन कुछ अलग ही निकल रहा है लेकिन ये मत भूलिए कि इसमें कौन-कौन से बटन भी साथ में टच टच भी करना जरूरी है मतलब धून के हिसाब से आपको वहाँ पर टच करना जरूरी होता है ठीक है दोस्तों यह देखें देखें मेरे फिंगर को आप नोटिस कीजिए देखें इसमें टच यह भी टच होता है यह वाला हमारा ठीक है दोस्तों सारे गामा यह होता है हमारा सुध यह भी टच होता है कैसे होता है फिंगर आप देख दीजिए मैं इसको स्लोपे बजा रहूं देखें यह देखें तो यहां से कंफर्म है यह वाला भी यूज होता है लेकिन कुछ म्यूजिक के हिसाब से जहां से म्यूजिक अगर गाने पर है लाहर वो लाहर लाता कौन है यह देखें बच का कौन सा रहा है देखें इन दोनों बटनों पे ही यह धुन निकल रहा है लेकिन यह क्यों यूज हो रहा है यह उनको पूरा भरने का काम कर रहा है भराओ का काम कर रहा है मतलब पूरा म्यूजिक को पूरा करने का काम कर रहा है अगर हम इसको नहीं तो कैसे लगेगा देखना खाली लगा और मज़ा नहीं आया ठीक है दोस्तों तो इसको पूरा करने के लिए ये चीज जरूरी है देखिए फिंगर को आप नोटिस कीजिए ये देखिए तो ये भी यूज हुआ और ये भी यूज हुआ हमने यहाँ पे complete लिख रखा है ये भी आप समझ सकते हो गा रे सा मा गा रे सा ठीक है यह हमारा होगा गा और रे ठीक है सा और ये हमारा होगया मा ठीक है सा रे गा मा तो एक दो तीन चार बटन चार बटन यहाँ पे हमने पहली धून पे लिख रखा है देखिए गरे सामा आप नोट पकड़के बैठ जाया करो और एक पेन ठीक है दोस्तो तो दोस्तो यह देख लिजिए यह हमारा म्यूजिक का फर्स्ट पार्ट था यह वाला पहला हमने यहाँ पे लिख रखा है धून का गरे सामा आप इसको असानी से लिख सकते हो कौपी या पेन पे ठीक है दोस्तो उसके बाद हमारा आता है दूसरा म्यूजिक ठीक है यह हमारा दूसरा है उसको देख लेते हैं दूसरा पार्ट का ठीक है ठीक है दोस्तों यह हमारा फश्ट हो गया उसके बाद सेकंड क्या होता है पहले एक साथ देखेंगे दोनों ठीक है देखेंगे हमने कंप्लीट म्यूजिक यहां पर बजा लिया और इसमें कौन-कौन सभी लगए है हमने यहां पर लिख रहता है तो दोस्तों हमने दूसरी पार्ट का जो म्यूजिक है कुछ इस प्रकार से है वो आप लोग देख लिजी यह वाला जो हमारा धा नी ठीक है सुद्ध धा, सुद्धनी, कोमल धा और मा और गा दूसरा पार्ट का जो म्यूजिक है वो एक, दो, तीन, चार, पांस्वर ही लगे है इसमें ठीक है और म्यूजिक के भराव के लिए और खुश यूज हुए है वो इस प्रकार थे इसको इस प्रक करते हैं एक बार पूना देखते हैं ठीक है दोस्तों कम्प्लीट यहां पर हमने दो म्यूजिक अभी निकाल ले जो कम्प्लीट है गाने का स्टार्टिंग बोल होता है ठीक है साथ हो तो यह हमारा हो गया पहले का सारे सारी गरे सामा आप पहले पार्ट का यह आप यह वाला सूत्र लिख लिजिए आप यहां पर अपलाई कीजिए और मेरा फिंगर आप यहां पर अपलाई कर सकते हैं आप असानी से यह वाला धुन आज ते से बजा पाऊगे ठीक है दोस्तों उसके बाद आता है दूसर दूसरा कौन सा है हमारा जो नेक्स्ट पार्ट है म्यूजिक का ठीक है ठीक है तो आप एकदम से अलग बजाने की प्रयास मत करना क्योंकि जो इनमें लिया है भराव के लिए वो चीज भी आपे फिंगरों पे आप प्रेस कीजिए तभी आपको अच्छा लगेगा ठीक है दो उसके बाद हमारा आता है गाने का बोल तो पहले म्यूजिक का कंप्लीट एक बार और देख लेते हैं काली 5 से बता रहूं इस चीज को आप जहान दीजिए मैं इसको बार बार बोल रहा हूं ठीक है दोस्तों तो आएए पूना देखते हैं ठीक है शाथ यहों उसके बाद गाने का बोल आता है तो गाने का बोल यहाँ पे देख लेजेए पा धासा रे रे गरे कुमर रे कभी यहाँ पे यूज हुआ है तो गाना कुछ इस प्रकार से है वो भी आपunta देख लेजेए ठीक है ये हमारा होगा पा, सुध्धपा, सुध्धदा और सुध्धसा ठीक है दोस्तों ये हमारा सुध्धपा, सुध्धदा और सुध्धसा ठीक है हमने यहाँ पे लिख रख है आप इसको भी स्क्रीन सॉट लेकर समझ सकते हैं या अपने कॉपी में नोट कर लीजिए सुद्धपा, सुद्धधा, सुद्धसा रे, कोमल रे, सुद्धगा, सुद्धरे ठीके दोस्तों इसको स्क्रिंसोट ले सकते हो या आपने कॉपी पे नोट कर सकते हो तो आएए गाने को बोल को यहाँ पे दर्शाते हैं यह देखिए, गाने का बोल कुछ इसी प्रकार है जो हमने असानी से यहाँ पे निकाल लिया और इसमें कौन-कौन से स्वर लगे हैं हम आपको यहाँ पे लिग दिये हैं आप इसके माध्यम से भी आप असानी से इसको प्ले कर सकते हो ठीक है दोस्तों, तो इसका और जो सेकेंड आते हैं ठीक है दोस्तों, यह हो गया हमारा एक गाने का कम्प्लीट ठीक है, इस गाने में जो लगने वाले जो मुख्या स्वर है यहाँ पे देख लिजिए सा रे सुद्धरे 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 यह है हमारा कोमर रे और यह हमारा सुद्धरे ठीक है तो सारे और गा भी लगा हुआ है तो इसमें कोमल गा नहीं लगे है साथ यह ठीक है इतने में देख सकते हो धा आ गया तो धा में कोमल धा भी लगा है सुद्ध धा भी यहाँ पे लगा है कोमल धा भी लगा है मेरी बात आप ज्यानते हैं सुद्धधा और कोमलधा दूसरी बात है नी जो नी है हमारा ये हमारा सुद्ध नी इसमें कोमलणी यूज नहीं हुआ है नी और लाश्ट होता है हमारा सा तो आप असानी से इनका एक कार्ड निकाल सकते हो वो कुछ इस प्रकार है आईए मैं आपको यहाँ पे नीचे में लिखके दर्सा देता हूँ सो दोस्तो आप यहाँ पे इस परष्ट देख सकते हैं मैंने चिनहांकित कर दिया है इसमें लगने वाले जो मुख्या स्वर्थ है वो है यहाँ पे सुद्धसा सुद्धरे सुद्धगा सुद्धमा सुद्धपा सुद्धधा और सुद्धनी और इसमें कोमल स्वरो की संख् वो सिर्फ 2 ही लगा है कोमल रे, कोमल धा अब आप यहां से असानी से आप इस नोट से ये पूरा गाना आप असानी से बैठ के आहिसते बजा सकते हो बसरते आपको गाना याद आना चीए आप आपके माइन में गाना आपके माइन में बैठे रहना चाहिए तभी आप इस सौंग को बजा पाओगे असानी से इस मेधट के माध्यान से सो दोस्तो आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा अगर पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करें तब तक के लिए जैहिन वंदे मातरम